शेहर से सरकारी फुकरापंती की एक खबर आ रही है यहां जल शक्ति विभाग सरकारी मुलाजिमों ने दारू बाजी का अड़ा बना कर रख दिया है ना कोई देखने वाला और ना ही कोई सुनने वाला ठेकेदार बोतल थमा जाते हैं और सहाब लोग रात्री के अंधकार में सरकारी कारियल्य में बोतल गटक जाते हैं मामला पाउटास साहीब के SDO कारेले जल शक्ति विभाग का है। यहां गत सपताब बनी वीडियो में दो सरकारी मुलाजिम सरकारी कारेले में बैठ कर दारू बाजी कर रहे हैं। वहीं दूसरी और आम जनता पीने के पानी के लिए परिशान है। उधारन के तौर पर एस वि कर वाली है। किन्तु बड़े साहब का कहना है कि जहां भी चले जाओ connection नहीं दूँगा। एक गरीब यूवक से इतने बड़े अधिकारी की बड़े खुननस का मामला तो समझ से परे की बात है। किन्तु यहां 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 भी बताते चले कि जन्मश कारेक्टरम में विध कर अपंती की एक खबर आ रही है। यहां जल शक्ति विभाग सरकारी मुलाजिमों ने दारू बाजी का अड़ा बना कर रख दिया है। ना कोई देखने वाला और ना ही कोई सुनने वाला ठेकेदार बोतल थमा जाते हैं और सहाब लोग रात्री के अंदकार में सरकारी कार कारियले में बोतल गटक जाते हैं। मामला पाउटास साहीब के SDO कारियले जल शक्ति विभाग का है। यहां गत सपताब बनी वीडियो में दो सरकारी मुलाजिम सरकारी कारियले में बैठकर दारू बाजी कर रहे हैं। वहीं दूसरी और आम जनता पीने के पानी के लिए परिशान है। उधारन के तौर पर एस विभाग के ऐसे हलात बना दिये हैं। उपमंडल स्तर के मुलाजिमों के चलते पूरुवालाक शेत्र के एक युवक को इस तरह भटकना पड़ रहा है। कि उसने जनमंच वो मुख्यमंत्री हेल्प लाइन पर भी शिकायत दर्श कर वाली है। किन्तु बड़े साहब का कहना है कि जहां भी चले जाओ कनेक्शन नहीं दूँगा। एक गरीब युवक से इतने बड़े अधिकारी की बड़े खुननस का मामला तो समझ से परे की बात है। किन्तु यहां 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 भी बताते चले कि जनमंच कारेक्टरम में पाउटा से देवाश के रेपाउट।